DAV class seven maths chapter four exponent and powers की वर्कशीट टू करेंगे इस वीडियो में। बिल्कुल ही आसान वर्कशीट है। देखिए इसमें क्या करना है, find the reciprocal of each of the following. हमने रेसिप्रोकल निकालना है। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि रेसिप्रोकल क्या होता है। एग्जाम्पल से आपको समझा रहा हूँ, जैसे कि एक रैशनल नंबर है टू बाय थ्री, अगर हमें इसका रेसिप्रोकल निकालना है, अगर टू बाय थ्री का अगर हम रेसिप्रोकल निकालना चाहते हैं तो इसका रेसिप्रोकल होगा, ये टू बाय थ्री है तो इसको उल्टा कर देंगे हम, ये हो जाएगा थ्री बाय टू। ठीक है, तो इस तरह से आपने रेसिप्रोकल निकालना है। और एक एग्जांपल और लेते हैं, जैसे फाइव बाय सिक्स है तो फाइव बाय सिक्स का रेसिप्रोकल होगा, फाइव बाय सिक्स का रेसिप्रोकल होगा सिक्स बाय फाइव। ठीक है, यानी कि आपने न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर को न्यूमिनेटर बना देना है। ठीक है, उसको उल्टा कर देना है, यही रेसिप्रोकल है। और एक एग्जांपल और लेते हैं, जैसे कि आ जाए कि नाइन, नाइन का रेसिप्रोकल बताओ। ठीक है, तो इसके नीचे आपको पता है कि हम इसको वन से डिवाइड कर सकते हैं, वन से डिवाइड कर दिया। ठीक है, तो इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, नाइन को वन से डिवाइड करेंगे तो नाइन ही रहेगा, तो नाइन का रेसिप्रोकल क्या बन जाएगा, वन बाय नाइन। ठीक है, अगर डिनोमिनेटर नहीं है तो आप उसके नीचे क्या लगा सकते हैं, वन लगा सकते हैं, उसको वन से डिवाइड कर सकते हैं। तो यही इस एक्सरसाइज में है, बिल्कुल ही आप सिंपल एक्सरसाइज है। ठीक है, बस हमने इसमें रेसिप्रोकल ही बताना है। तो फर्स्ट है, फर्स्ट में फर्स्ट क्वेश्चन है twelve raise to power five, इसका रेसिप्रोकल बताना है। तो हम लिखेंगे reciprocal of, reciprocal, reciprocal of twelve raise to power five is, इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, देखो नीचे ट्वेल्व के नीचे क्या लगा देंगे हम, ट्वेल्व के नीचे हम लगा देंगे वन। ठीक है, तो ट्वेल्व के नीचे वन लगाएंगे तो इसका रेसिप्रोकल क्या बनेगा, इसको हम उल्ट देंगे one by twelve raise to power five. ठीक है, तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन करना है, सारे क्वेश्चन ऐसे ही हैं। नेक्स्ट है, मैं सीधा लिख रहा हूँ, अब आप ऐसे हर एक लाइन में आप लिख सकते हैं इसका आंसर। तो नेक्स्ट का मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ minus nine raise to power four, तो माइनस नाइन के नीचे भी वन लगा दो और माइनस को रहने दो ऊपर, तो minus one by nine raise to power four, ये इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। नेक्स्ट का रेसिप्रोकल क्या बनेगा, इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, टू बाय सेवन का seven by two raise to power three, ये इसका रेसिप्रोकल होएगा। और इसका रेसिप्रोकल क्या बनेगा, इसका रेसिप्रोकल बनेगा माइनस को ऊपर ही रहने दो, minus seven by three raise to power seven. ठीक है, इसका रेसिप्रोकल क्या बनेगा, इसका रेसिप्रोकल बनेगा <clears throat> नेक्स्ट का माइनस फिफ्टीन, ठीक है, क्योंकि माइनस फिफ्टीन बाय वन अगर मैं लिखता हूँ तो वन नीचे लिखने की ज़रूरत नहीं होती, तो minus fifteen raise to power eight, ठीक है। नेक्स्ट का रेसिप्रोकल क्या बनेगा, आ, इसका रेसिप्रोकल बनेगा, माइनस ऊपर ही रहने दो आप, ठीक है, या बीच में रहने दो, minus thirteen by eight raise to power ninety nine, ठीक है, बिल्कुल आसान है। और अब इसका नेक्स्ट का क्या बनेगा रेसिप्रोकल, वन बाय टेन है तो टेन बाय वन, तो वन लिखने की ज़रूरत नहीं, ऐसे टेन बाय वन बनेगा, ठीक है, ten by one raise to power ten, तो वन लिखने की ज़रूरत नहीं होती, तो क्या बनेगा रेसिप्रोकल इसका, रेसिप्रोकल बनेगा ten raise to power ten. Next है जो ये वाला क्वेश्चन है जो एट्थ है, इसमें पहले हम इसको सोल्व करेंगे, ठीक है। सोल्व करने के बाद रेसिप्रोकल निकालेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे। हमारे पास है two by three into nine by four, इसकी अगर कटिंग हो सकती है कटिंग करेंगे, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है, ऊपर नीचे वाले की कटिंग कर दी। वन की थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा थ्री, और वन की टू से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा टू, तो हमारे पास आ गया थ्री बाय टू। तो इसका रेसिप्रोकल क्या बनेगा, इस नंबर ये जो हमें दे, दे रखा है इसका रेसिप्रोकल क्या बनेगा, इसका मतलब है थ्री बाय टू, ठीक है, इसका मतलब है थ्री बाय टू जब इसको सोल्व किया हमने, तो इसका रेसिप्रोकल क्या बनेगा, इसका रेसिप्रोकल बना टू बाय थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसे ही है, इसको पहले हम सोल्व करेंगे और फिर इसका रेसिप्रोकल हम निकालेंगे। तो वन बाय वन का अगर स्क्वायर करेंगे, one by two raise to power two है तो वन बाय टू को हम दो बार क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, क्योंकि पावर टू थी, इंटू फोर। अब टू टू जा फोर और टू से टू कैंसिल हो गया, तो ऊपर क्या बचा वन, ठीक है, ऊपर क्या बचा वन। तो इसका मतलब क्या है, इस सारे का मतलब क्या है, इसका मतलब है वन, ये वन के इक्वल है। और reciprocal of one, reciprocal of क्या बनेगा, रेसिप्रोकल ऑफ अगर पूरा लिख दूं मैं, reciprocal of one square into one by two square into four, इसका रेसिप्रोकल क्या बनेगा, इसका रेसिप्रोकल बनेगा, देखो इसका मतलब वन है और वन का रेसिप्रोकल वन ही होता है, तो इसका आंसर क्या आ गया वन। अब क्वेश्चन नंबर टेन है इसका, माइनस बाहर है तो माइनस को ऐसे ही रहने दो, अंदर सेवन बाय एट है तो इसको पलट दो, eight by seven raise to power two, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल ही ईजी एक्सरसाइज थी, कंप्लीट हो गई एक्सरसाइज हमारी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।